महादेव, जय भोलेनाथ, जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे कन्या पूजन 2023 में 23 अक्टूबर कन्याओं को भूल कर भी ना खिलाएं ये दो चीज़ें, नहीं मिलता है व्रत का फल। कन्याओं को भोजन कराने के बाद एक काम जरूर कर लें। दोस्तों, कन्या पूजन से पहले इन नियमों को जानना जरूरी है ताकि कोई भूल चूक ना हो जाए जिससे कि हमारा व्रत खंडित हो जाए और माँ दुर्गा जो है नाराज़ भी हो जाती हैं। अगर हमसे कोई भी जाने अनजाने में गलती हो जाती है तो माँ दुर्गा जो है नाराज़ हो जाती हैं। इसलिए कि कन्या जो है वो कन्या नहीं होती है, साक्षात माँ दुर्गा ही हमारे घर में पधारती हैं कन्या के रूप में। तो जानने से पहले अगर आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिख दीजिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि नौ दिनों के नवरात्र व्रत जो है बहुत कठिन से सभी लोग जो है पालन करते हैं, लेकिन कन्या पूजन के दौरान कुछ गलतियां कर देने से जो है हमारा व्रत जो है खंडित हो सकता है। कन्या पूजन से एक दिन पहले आपको क्या करना है कि पहले एक, कन्या पूजन से एक दिन पहले कन्याओं को सम्मान के साथ आमंत्रित करना चाहिए। दूसरी बात है कि कन्या पूजन के दिन उनके आने के बाद सबसे पहले पानी या दूध से उनके पैरों को अपने हाथों से धोएं। उस पानी को अपने सिर पर लगाना चाहिए और उनसे आशीर्वाद लेना चाहिए, इसलिए कि वो साक्षात जो है देवी माँ ही रहती हैं, कन्या के रूप में हमारे घर माँ दुर्गा ही आती हैं। इसके बाद कन्याओं के लिए बने आसन पर उन्हें बिठाएं और उनके सामने भोजन परोसें। भोजन में आपको गलतियां क्या नहीं करनी है, आपको हलवा, पूड़ी, खीर, चने आप खिला सकते हैं, लेकिन आपको भूल कर भी लहसुन प्याज जो है, बहुत सारे लोग होते हैं कि चढ़ावना जब चढ़ जाता है बोलते हैं कि अब चढ़ावना चढ़ गया तो हम सभी खाएंगे, तो आपको भूल कर भी कन्याओं के भोजन में जो है लहसुन प्याज का कोई भी बना खाना सब्जी आपको नहीं देनी है। और दूसरी चीज़ है कि सादा नमक, सादा नमक भी जो हम लोग डेली यूज में करते हैं वह नमक यानी कि सफ़ेद नमक से बनी हुई सब्जी भी आपको कन्याओं को नहीं देना है। इतना बात आपको ध्यान में रखना चाहिए। वो तो हम सभी जानते हैं कि नौ दिन में घर में जो है लहसुन प्याज जब हम नहीं सेवन करते हैं और एक दिन उस दिन जा कर के अगर कर देते हैं तो व्रत जो है खंडित हो जाता है। बहुत सारे लोग होते हैं जो कन्याओं को गिफ्ट में कुरकुरे या कुरकुरे के पैकेट हो या कुछ भी प्लास्टिक के पैक में पैक आता है, बनाने की बहुत सारे लोग हैं जो जिनके घर में मान लीजिए कोई बीमार है या कोई भी अगर प्रॉब्लम है, उसके चलते या वह जो है मार्केट से कोई भी चीज़ मंगा करके जलेबी वगैरह ये सब खिलाते हैं। तो आपको भूल से भी ऐसी चीज़ें कन्याओं को नहीं खिलाना चाहिए, इसलिए कि कन्या जो होती हैं साक्षात माँ दुर्गा के स्वरूप होती हैं और माँ दुर्गा ही हमारे घर में पधारती हैं। तो उनको भूल कर भी आप लोग, अगर आप सब्जी तो ऐसे देना ही नहीं चाहिए, लेकिन सब्जी आप देना चाहते हैं तो सेंधा नमक का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। लेकिन ऐसे तो हलवा पूड़ी, और एक बात और, हलवा पूड़ी और खीर भी आप दे सकते हैं। सेवई का खीर आप लोग कभी ना दीजिए। आप खीर जो है चावल का खीर बनाकर आप उनके थाली में परोसें। और एक बात और मैं आप लोगों को बता दूं कि कभी भी आप थाली में तीन पूड़ियाँ भूल कर भी ना परोसें। ऐसा करने से है जो है, ऐसा माना जाता है कि मरने के बाद जो है तीन पूड़ियाँ परोसी जाती है, यानी कि अशुभ होता है तीन पूड़ियाँ देना। तो तीन पूड़ियाँ कभी भी कन्याओं को आप एक साथ ना परोसें, एक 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 करके आप तीन पूड़ियाँ दे सकते हैं, तो उससे कोई दोष भी नहीं लगता है और तीन का तीन भी हो जाता है। तो ये तो हो गई ये बातें। अब हम देखिए दोस्तों आपको बताते हैं कि क्या करना है। ध्यान रहे, कन्याओं के साथ एक बालक भी होना चाहिए जिन्हें भैरव भैया माना जाता है। तो है ऐसी कोई भी गलती ना करें जिससे कन्याएं आप नाराज हों। भोजन पूरा होने के बाद कन्याओं का आशीर्वाद जरूर ले लें, यानी कि कन्याओं के भोजन करने के बाद सभी घरों में मैं देखती हूँ कि एक बार जब पैर वैर लोग धो देते हैं और धोने के बाद एक बार आशीर्वाद ले लेते हैं, वहीं आशीर्वाद लिए रह जाते हैं। लेकिन आपको ऐसी गलती नहीं करना है। आपको क्या करना है कि कन्या भोजन करने के बाद जब अपने घर जाने लगे तो भेंट स्वरूप जो भी आप मान लीजिए आपके पास जो भी समर्थ है, अगर समर्थ है समर्थ है दोस्तों, तो आप लोग चुंदरी ज़रूर ओढ़ाएं। चुंदरी ओढ़ाने से क्या होता है कि माँ का सम्मान जो है और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चुंदरी आप लोग ज़रूर ओढ़ाएं और अपने समर्थ अनुसार धन भी ज़रूर दें। उसके साथ आपको जो भी देना है, जितना आपके पास समर्थ है उतना आप दे करके विदा कर सकते हैं। ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं जो कपड़े भी देते हैं, लेकिन कपड़े में आपको भूल कर भी कन्याओं को काला कपड़ा नहीं देना चाहिए। काला काला या बुल्लू ब्लू कलर का भी कपड़ा नहीं दे नहीं दिया जाता है, ये सब अशुभ माना जाता है। दोस्तों हर साल की कन्या का अलग अलग महत्व होता है। हर व्यक्ति अपने सुविधा अनुसार कन्या पूजन करते हैं। दो वर्ष की कन्या पूजन करने से घर से दुख और दरिद्रता दूर होती है और तीन वर्ष की कन्या की पूजन करने से घर में धन लाभ होता है और सुख समृद्धि होती है। परिवार में सुख शांति बनी रहती है। यदि आप चार साल की कन्या का पूजन करते हैं तो इससे परिवार का कल्याण होता है। अगर आप पाँच वर्ष की कन्या का पूजन करते हैं तो आपको और आपके परिवार को सभी लोगों से, यानी कि सभी रोगों से मुक्ति मिलती है। यानी कि दस साल तक कन्याओं की पूजन करने से दस साल के कन्या तक का आप पूजन कर सकते हैं। दस साल के ऊपर की कन्याओं का पूजन भूल कर भी ना करें। दोस्तों, बहुत सारे लोग हैं जो अष्टमी को भी कन्या पूजन करते हैं और बहुत सारे लोग हैं जो नवमी को भी कन्या पूजन करते हैं। तो दोनों दिन कन्या पूजन का विधान है। तो आपके यहाँ जैसा होता हो वैसा आप लोग ज़रूर कीजिएगा। तो 22 अक्टूबर जो है अष्टमी तिथि है और 23 अक्टूबर को जो है नवमी तिथि पड़ रही है। तो इसमें आप कन्याओं का पूजन करें। आप लोग भेंट में कन्या को मैं एक बार से और बता देती हूँ, एक बार फिर से कि आप लोग चुंदरी ज़रूर उड़ाएँ और यथाशक्ति हो धन उन्हें अवश्य दें। इस प्रकार करने से जो कभी भी आप लोग भूल कर भी मार्केट का खाना कभी भी ना खिलाएँ। बहुत सारे लोग हैं जो मार्केट से दही, जलेबी और मिठाइयाँ मंगा करके खिलाते हैं। नहीं, आप एक ही पूड़ी खिलाइए, लेकिन अपने हाथों से बना करके खिलाया जाता है। तो ऐसा आप लोग भूल कर भी ये गलती ना करें जिससे कि आपका व्रत जो है खंडित हो जाए। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिख दीजिएगा इनकी कृपा पाने के लिए।